Dear students, welcome in our channel. इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं class twelfth subject biology chapter number six molecular basis of inheritance के बारे में। यहाँ पर हमारा क्वेश्चन है describe the functions of nucleic acid, यानी कि हमें यहाँ पर nucleic acid के फंक्शन सीखना है। तो सबसे पहले हम देखते हैं nucleic acid होता क्या है। तो आपको सभी को पता है सेल की स्ट्रक्चर किस टाइप की होती है। सेल के अंदर होता है न्यूक्लियस और न्यूक्लियस के अंदर जो एसिड्स प्रेजेंट होते हैं वो एसिड को हम कहते हैं nucleic acid. अब हमें पता है कि जो सेल का न्यूक्लियस है इसके अंदर क्या प्रेजेंट होते हैं, तो इसके अंदर डीएनए या आरएनए प्रेजेंट होते हैं, है ना। डीएनए एंड आरएनए प्रेजेंट होते हैं और ये डीएनए और जो आरएनए है इन्हीं को हम बोलते हैं nucleic acid, ठीक है। यानी कि यहाँ पर क्या पूछा गया है कि जो डीएनए है उसके क्या-क्या फंक्शन है या आरएनए है उसके क्या फंक्शन है। तो यहाँ पर सीखते हैं हम। मेनली अगर देखा जाए तो डीएनए को nucleic acid कहा गया है, ठीक है। आरएनए तो प्रोटीन का सिंथेसिस करवाता है और जो आरएनए है वो डीएनए से ही बनता है, इसलिए आरएनए को भी इंक्लूड जरूर किया जाता है nucleic acid में। बट अगर मेन nucleic acid देखा जाए तो डीएनए होता है मेन nucleic acid. अब यहाँ पर हम फंक्शन देखते हैं nucleic acid यानी कि डीएनए के क्या-क्या फंक्शन है। तो फर्स्ट जो फंक्शन दिया है वो क्या है, nucleic acids are hereditary material of organisms which involve in the transfer of hereditary characters from one generation to next। यानी कि डीएनए क्या है, ये ऐसे जेनेटिक मटेरियल है जो कि हेरिडिटरी कैरेक्टरिस्टिक को ट्रांसफ़र करते हैं। यानी कि जो पेरेंट्स के कैरेक्टर है वो उनके बच्चों में ट्रांसफ़र करने का काम कौन करता है, तो nucleic acid करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट फंक्शन दिया है यहाँ पर, DNA control the synthesis of enzymes. जो डीएनए है वो क्या करता है, जो एंजाइम होते हैं ना उनके सिंथेसिस को कंट्रोल करता है एंड साथ में वेरियस एक्टिविटीज़ भी करवाता है, ठीक है। कैसे, जो डीएनए है वो एंजाइम सिंथेसिस को कंट्रोल करेगा और जो एंजाइम्स है ये क्या, क्या काम करेंगे, तो ये वेरियस जो एक्टिविटीज़ होती है हमारी बॉडी की उनको कंट्रोल करने का काम कौन करता है, तो एंजाइम्स करते हैं, ठीक है। यानी कि यहाँ पर अगर अल्टीमेटली देखा जाए तो जो डीएनए है वो हमारी बॉडी की जो वेरियस एक्टिविटीज़ है इनको कंट्रोल करने का काम करते हैं। थर्ड पॉइंट में यहाँ पर कहा है nucleic acids also control the protein synthesis. जो nucleic acid है ये प्रोटीन सिंथेसिस को कंट्रोल करते हैं। कैसे कंट्रोल करते हैं, तो जो डीएनए है वो पहले डीएनए से क्या बनाते हैं, एमआरएनए। क्या बनाते हैं, एमआरएनए बनाते हैं।
और जो ये एमआरएनए है ये फिर प्रोटीन बनाते हैं। एमआरएनए क्या बनाएँगे यहाँ पर? तो एमआरएनए यहाँ पर प्रोटीन बनाते हैं। डीएनए से आरएनए बनने की जो प्रोसेस है इसे हम कहेंगे ट्रांसक्रिप्शन। और यहाँ पर जो एमआरएनए से यहाँ पर प्रोटीन बन रहा है तो इसे हम कह देंगे कि Translation प्रोसेस हो रही है। नेक्स्ट है यहाँ पर nucleic acids from form maximum portion of chromatin network. जो nucleic acid है उसका जो मैक्सिमम पोर्शन है वो क्रोमेटिन नेटवर्क का बना होता है, यानी कि क्रोमोसोम्स का बना होता है। फिफ्थ पॉइंट में कहा है it causes mutation in living beings, यानी कि लिविंग बीइंग के अंदर जो म्यूटेशन होता है उसके लिए भी डीएनए जो है वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं। अब म्यूटेशन क्या होता है ये हमें पता होना चाहिए। तो म्यूटेशन क्या है? बॉडी के अंदर जो अचानक से चेंज आते हैं या एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में किसी अजीब टाइप के कुछ चेंजेस आते हैं या अचानक चेंजेस आते हैं जो कैरेक्टर्स पेरेंट्स में नहीं थे फिर भी वो बच्चों में आ जाते हैं, तो ऐसे कैरेक्टर्स को हम बोलते हैं कि ये क्या हो रहा है, म्यूटेशन हो रहा है, यानी अचानक चेंज हो रहा है। जैसे मान लो किसी बच्चे के हाथ में पाँच की जगह छः उंगलियाँ होना या पैर के जो उंगलियाँ है उसमें पाँच की जगह छः उंगलियाँ होना, तो ये क्या है, एक सडन चेंज है, यानी कि अचानक आया परिवर्तन है, तो इसी को हम बोलते हैं म्यूटेशन। सिक्स जो फंक्शन दिया है वो क्या है यहाँ पर, दे फॉर्म एंजाइम, यानी कि जो डीएनए है वो क्या करते हैं, एंजाइम का सिंथेसिस करते हैं। यहाँ ऊपर भी देखा था अपन ने कि जो डीएनए है ये क्या करते हैं, एंजाइम सिंथेसिस को कंट्रोल भी करते हैं। और यहाँ पर क्या कहा है कि जो डीएनए है वो एंजाइम का सिंथेसिस करवाते भी है। एक्चुअल में जो एंजाइम है वो क्या है, एक टाइप के प्रोटीन ही होते हैं। एंजाइम क्या होते हैं, प्रोटीन ही होते हैं। और प्रोटीन का सिंथेसिस किससे होता है, तो एमआरएनए से होता है। और जो एमआरएनए है उसका सिंथेसिस किससे होता है, तो एमआरएनए का जो सिंथेसिस है वो डीएनए से होता है, है ना। यानी कि जो डीएनए है वो अगर देखा जाए तो प्रोटीन या एंजाइम का सिंथेसिस भी करवाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर, what is peptide bond. Peptide bond क्या होता है और ये कहाँ पर पाया जाता है ना। तो पेप्टाइड जो बॉन्ड है वो प्रोटीन के अंदर पाया जाता है। जो प्रोटीन होता है वो क्या होता है, तो प्रोटीन छोटे-छोटे ऐसे बहुत सारे अमीनो एसिड्स की एक लंबी चेन होती है। जो प्रोटीन होता है वो क्या होता है, बहुत सारे ऐसे छोटे-छोटे अमीनो एसिड्स की एक लंबी सी चेन होती है। यानी कि प्रोटीन में मिलियंस ऑफ या थाउजेंड्स ऑफ अमीनो एसिड से प्रेजेंट होते हैं। जो प्रोटीन होता है उसमें क्या होता है, बहुत सारे अमीनो एसिड्स प्रेजेंट होते हैं। यानी कि छोटे-छोटे जब अमीनो एसिड्स आपस में जुड़ते जाते हैं तो क्या बनाते हैं, प्रोटीन की एक लंबी चेन बनाते हैं। ये आपस में जुड़ेंगे तो क्या बनाएंगे, प्रोटीन की एक लंबी सी चेन बनाते हैं। और यहाँ पर अगर हम देखें तो अगर पूछे कि मोनोमर यूनिट क्या है प्रोटीन की, तो मोनोमर यूनिट प्रोटीन की क्या हो जाएगी, अमीनो एसिड। और अमीनो एसिड्स के बीच में कौन सा बॉन्ड रहता है, तो Peptide bond रहता है। समझते हैं यहाँ पर क्या है, Peptide bond क्या है। यहाँ पर देखिए एक ये अमीनो एसिड है और एक ये वाला अमीनो एसिड है, ठीक है। ये दोनों जब आपस में यहाँ पर जुड़ेंगे तो यहाँ से एक एच टू का मॉलिक्यूल ये निकल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर एरो के नीचे निकाल के बताया है। और इस टाइप से एक यहाँ पर बड़ा वाला मॉलिक्यूल बन जाएगा। और ये जो मॉलिक्यूल है इसमें एक ये वाला मॉलिक्यूल है, ये और एक ये मॉलिक्यूल, इन दोनों के बीच में यहाँ पर एक ये Peptide bond यहाँ पर प्रेजेंट है। यानी कि Peptide bond के थ्रू ये अमीनो एसिड्स आपस में जुड़ जाते हैं और इस टाइप से बहुत सारे अमीनो एसिड्स जब आपस में जुड़ते जाते हैं तो अमीनो एसिड्स की एक लंबी सी चेन बनती है और उस लंबी चेन को ही हम क्या कहते हैं, प्रोटीन कहते हैं। अब प्रोटीन की भी चेन अलग-अलग टाइप की होती है, प्राइमरी चेन होती है, सेकेंडरी, फिर टर्सरी और फिर क्वाटरनरी। तो अगर छोटी चेन हो तो उसे प्राइमरी चेन कहते हैं, यानी कि जब जो अमीनो एसिड्स है वो आपस में जुड़ते जाते हैं और एक चादर लाइक स्ट्रक्चर बना लेते हैं, बहुत सारे अमीनो एसिड जब आपस में जुड़ के एक चादर लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं तो उसे हम बोलते हैं कि ये क्या है, यहाँ पर किस टाइप का अमीनो एसिड है, तो ये प्राइमरी टाइप का अमीनो एसिड है। और जब अमीनो एसिड तो आपस में जुड़ के एक लंबी चेन बनाते हो और इस टाइप से कॉइल हो जाती है तो उसे हम सेकेंडरी प्रोटीन कहते हैं। जब ऐसे गुच्छे का रूप ले लेते हैं प्रोटीन की चेन तो उसे हम टर्सरी अमीनो एसिड बोलते हैं। और जब ये बहुत सारे गुच्छे ऐसे आपस में जुड़ जाते हैं, जैसे यहाँ पर चार पांच गुच्छे हैं ये, है ना, अमीनो एसिड से बने हुए प्रोटीन के, तो इसको हम बोलते हैं क्वाटरनरी प्रोटीन। बट इतना ज़्यादा यहाँ डिटेल में नहीं राइट करना, आपको कितना याद रखना है, Peptide bond क्या है। तो Peptide bond क्या है, यहाँ पर दो अमीनो एसिड्स है, ये जब आपस में जुड़ते हैं तो यहाँ से एक वाटर का मॉलिक्यूल निकल जाता है, ये यहाँ पर वाटर का मॉलिक्यूल निकल रहा है और फिर यहाँ पर बनता है Peptide bond, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम देखें थ्योरी में तो क्या कहा है, the bond formed between carboxylic group यानी C O O H group and one amino group. यहाँ पर जो ये Peptide bond बन रहा है ना, वो किसके बीच में बनता है, तो ये जो सी ओ ओ ग्रुप है यानी कि यहाँ पर जो ये कार्बोक्सिलिक ग्रुप है इसके बीच में और जो एन एच टू ग्रुप है, इन दोनों के बीच में यहाँ पर बॉन्ड बनता है और इस बॉन्ड को हम बोलते हैं Peptide bond. तो ये बातें हमें यहाँ पर ध्यान रखनी है कि Peptide bond किन के बीच बन रहा है, तो कार्बोक्सिलिक एसिड और अमाइन ग्रुप के बीच में यहाँ पर ये बॉन्ड बनता है। और ये जो रिएक्शन है वो कंडेंसेशन टाइप की रिएक्शन है। क्यों है? क्योंकि यहाँ से एक एच टू का मॉलिक्यूल बाहर निकल रहा है इसलिए।
नेक्स्ट टॉपिक है हमारा Translation. तो Translation में क्या होता है, जो एमआरएनए होता है, एमआरएनए बनाता है प्रोटीन। एमआरएनए से क्या बनता है, यहाँ पर प्रोटीन बनता है, यानी कि एमआरएनए से प्रोटीन बनने की जो प्रोसेस है उसे ही हम कहेंगे यहाँ पर Translation. ठीक है, अब यहाँ पर इस प्रोसेस को Translation क्यों नाम दिया गया है, क्योंकि जिस टाइप की कोडिंग यहाँ पर एमआरएनए पर होती है उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर प्रोटीन की कोडिंग पाई जाती है। यानी कि जो एमआरएनए है वही डिसाइड करता है कि किस टाइप के अमीनो एसिड्स किस सीक्वेंस में यहाँ पर प्रोटीन का सिंथेसिस करवाएँगे। ठीक है, जैसे यहाँ पर हम डायग्राम में समझते हैं, ये जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है ये किसकी है यहाँ पर, तो ये है यहाँ पर एमआरएनए की स्ट्रक्चर, ये यहाँ पर दिया है एमआरएनए की स्ट्रक्चर है ये। और इसके ऊपर ये थ्री थ्री जो न्यूक्लियोटाइड्स लगे इनको हम बोलते हैं कोडोन। जैसे थ्री यहाँ पर न्यूक्लियोटाइड मिलकर एक कोडोन बना रहे, ऐसे ये थ्री एक कोडोन बना रहे, ये वाले थ्री एक कोडोन बना रहे, इस टाइप से ये सब क्या है एक एक कोडोन्स बनाते हैं यहाँ पर, यानी थ्री न्यूक्लियोटाइड का एक कोडोन बनता है। और ये कोडोन के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर अमीनो एसिड्स आकर जुड़ते हैं, यानी कि जो थ्री न्यूक्लियोटाइड है ये डिसाइड करते हैं कि किस टाइप का अमीनो एसिड यहाँ पर आकर जुड़ेगा। जैसे यहाँ पर ये जो थ्री न्यू-, न्यूक्लियोटाइड का एक सीक्वेंस है, ये एक कोड है और ये, आ, किसके लिए है, तो ये इस टाइप के अमीनो एसिड के लिए है। ठीक है, यहाँ पर अलग-अलग कलर से अमीनो एसिड्स को बताया है। एक्चुअल में इनके अलग-अलग टाइप के फॉर्मूले होते हैं, कलर में नहीं होते, है ना। तो यहाँ पर जो एमआरएनए से, ये वाला एमआरएनए है, इससे जो यहाँ पर पॉलीपेप्टाइड की एक लंबी चेन बन रही है और ये जो चेन है वो आगे जाके फिर प्रोटीन का सिंथेसिस करवाता है। जब ये पॉलीपेप्टाइड की चेन बहुत लंबी हो जाती है तब बनता है प्रोटीन। तो यहाँ पर जो एमआरएनए से जो प्रोटीन की चेन बन रही है उसको बनाने का काम जो हो रहा है उसमें कौन हेल्प कर रहा है यहाँ पर, तो यहाँ पर काम करता है एक तरह से टीआरएनए। ठीक है, यानी कि टीआरएनए क्या कर रहा है यहाँ पर, एक तरह से वर्कर का काम कर रहा है। टीआरएनए यहाँ पर ट्रांसफ़र का काम कर रहा है, इसलिए इसको ट्रांसफ़र आरएनए भी कहा गया है। ठीक है, अब यहाँ पर ये जो टीआरएनए है ना, ये क्या करता है, यहाँ पर एक अमीनो एसिड को बाइंड करके लेके आता है और यहाँ पर लाके छोड़ देता है। जैसे ये वाला जो एमिनो एसिड है वो इस टीआरएनए के थ्रू लाया गया है, यहाँ पर ये वाला अमीनो एसिड इसके थ्रू लाया गया है, और ऐसे ही ये अमीनो एसिड यहाँ पर इस वाले टीआरएनए के थ्रू लाया गया है। अब जब दो अमीनो एसिड्स आपस में जुड़ते हैं तो अभी हमने Peptide bond के स्ट्रक्चर समझे थे, है ना। तो जब दो अमीनो एसिड आपस में जुड़ते हैं तो यहाँ पर क्या काम करता है, प्रोटीन, सॉरी Peptide bond यहाँ पर काम करता है, यानी कि Peptide bond के थ्रू ये अमीनो एसिड्स आपस में जुड़े हुए रहते हैं, ठीक है। और इस टाइप से जब अमीनो एसिड्स की एक लंबी चेन बन जाती है, जैसे यहाँ पर एक चेन दे रखी है, है ना, तो बहुत लंबी जब ये चेन हो जाती है तब इसे हम बोलते हैं कि ये क्या है, अब प्रोटीन है। यानी कि अगर इसको हम रिकॉल करें तो क्या हो रहा है इसमें, ये जो एमआरएनए है इससे बन रहा है यहाँ पर प्रोटीन, और प्रोटीन बनाने की जो प्रोसेस है वो कौन करवा रहा है, तो यहाँ पर टीआरएनए जो है इस प्रोसेस में हेल्प करते हैं। <clears throat> इसके अलावा जो ये एमआरएनए जो अटैच हुआ है इसको एक बेस प्रोवाइड करने का काम कौन करता है, तो राइबोसोम करते हैं। ये यहाँ पर ये जो ग्रीन ग्रीन कलर में आपको दिखाई दे रहा है ये है यहाँ पर राइबोसोम। क्या है यहाँ पर, तो राइबोसोम यहाँ पर लिखा भी होगा कहीं पर, ये यहाँ पर लिखा है, है ना। तो ये क्या है, राइबोसोम के यूनिट है। इस राइबोसोम पर ही अटैच होता है ये एमआरएनए। अगर राइबोसोम ना हो तो हमारी बॉडी में भी प्रोटीन का सिंथेसिस ना हो पाए, इसीलिए जो राइबोसोम है ना इसी को प्रोटीन फैक्ट्री ऑफ सेल कहा गया है, है ना। क्या कहा गया है कि जो राइबोसोम है वो क्या है, प्रोटीन फैक्ट्री ऑफ सेल है, यानी सेल के अंदर जो राइबोसोम होता है ना वहाँ पर अमीनो एसिड बनता है। बट बनाने का काम कौन करते हैं, तो एमआरएनए करता है, और इसमें टीआरएनए जो है हेल्प करता है, यानी कि नए नए टाइप के अमीनो एसिड्स को यहाँ पर लाने का काम करता है। और इस टाइप से एक लंबी चेन बनती है जिसे हम पॉलीपेप्टाइड की चेन कहते हैं। और ये जो पॉलीपेप्टाइड की चेन है वो जब ज़्यादा ही लंबी हो जाती है तो इसे हम फिर प्रोटीन कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो थ्री थ्री न्यूक्लियोटाइड का एक सीक्वेंस होता है उसे हम कहते हैं कोडोन। तो ये जो प्रोसेस हो रही है उसके कुछ स्टेप्स है, वो आगे देखते हैं हम कौन-कौन से स्टेप्स हैं यहाँ पर। ये इसका आंसर देखिए, Translation का आंसर इतना बड़ा है ये। और यहाँ पर इसकी जो स्टेप्स है वो कौन-कौन सी है, तो ये यहाँ पर स्टेप्स दे रखी है। पहले क्या होता है, जो अमीनो एसिड होता है वो एक्टिवेट होता है, है ना, अमीनो एसिड एक्टिवेट होता है फर्स्ट स्टेप में। सेकेंड स्टेप में क्या होता है, binding of activated amino acid with RNA, tRNA, यानी कि जो अमीनो एसिड एक्टिवेट हो जाते हैं वो फिर टीआरएनए से बाइंड होते हैं, ठीक है। उसके बाद binding of mRNA With smaller unit of ribosome. जो राइबोसोम की स्मॉल यूनिट है उससे यहाँ पर फिर एम आर एन ए जो है वो बाइंड हो जाता है। अभी हमने देखा था कि जो राइबोसोम है उसकी स्ट्रक्चर किस टाइप की होती है, तो राइबोसोम से एम आर एन ए यहाँ पर बाइंड हो रहा है और राइबोसोम में भी दो यूनिट है, एक स्मॉल और एक लार्ज वाली, यानी जो बड़ी वाली यूनिट है उसे हम लार्ज यूनिट कहते हैं और नीचे जो छोटी यूनिट इस टाइप की रहती है, यानी एक्चुअल में इस टाइप की स्ट्रक्चर होती है राइबोसोम की, है ना। तो ये लार्ज यूनिट और ये स्मॉल यूनिट, जो तो जो एम आर एन ए वो ऐसी जो स्मॉल यूनिट है उससे बाइंड होते हैं, है ना। तो यानी कि स्मॉल यूनिट से यहाँ पर राइबोसोम बाइंड हो रहा, ये एम आर एन ए बाइंड हो रहा है। फिर कहा इनिशिएशन ऑफ पॉलीपेप्टाइड, यानी कि जो पॉलीपेप्टाइड के ऊपर चेन बन रही थी वो चेन बनना स्टार्ट हो जाती है। फिर इलोंगेशन ऑफ पॉलीपेप्टाइड चेन, यानी कि जो चेन बन रही है वो धीरे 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 लंबी होती जाती है, तो इसको अपन बोलते हैं कि इलोंगेशन हो रहा है चेन का, पॉलीपेप्टाइड चेन का। थर्ड पॉइंट में कहा टर्मिनेशन ऑफ पॉलीपेप्टाइड चेन, जब पॉलीपेप्टाइड की चेन बहुत लंबी हो जाती है, यानी कि जितना उसको लंबा बनना उतनी बन जाती है, तो फिर यहाँ से वो जो पॉलीपेप्टाइड की चेन है वो टूट जाएगी, यानी कि उसका यहाँ पर टर्मिनेशन हो जाएगा, एक तरह से एंड हो जाएगा। और इस टाइप से भी प्रोटीन की एक जो लंबी चेन है वो अलग हो जाती है और प्रोटीन का यहाँ पर सिंथेसिस कंप्लीट हो जाता है। तो इस टाइप से यहाँ पर Translation जो प्रोसेस है इसमें एम आर एन ए से क्या बनता है, यहाँ पर प्रोटीन बनता है, ठीक है। एम आर एन ए से प्रोटीन बनने की जो प्रोसेस है उसे हम कहते हैं Translation. और जिस टाइप का यहाँ पर एम आर एन ए होता है या जिस टाइप के एम आर एन ए के ऊपर कोडोन होते हैं, ट्रिपलेट्स होते हैं, उसी टाइप के अमीनो एसिड्स पॉलीपेप्टाइड चेन में जुड़ते जाते हैं और एक लंबी चेन का फॉर्मेशन करते हैं।